फिर से बहुत स्वागत है। आज मैं आपको Android applications, Android operating system में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करते वक्त हमसे सिस्टम द्वारा एक पॉपअप विंडो आता है या पॉपअप एक मैसेज आता है जिसमें कहा जाता है कि इसे किस एप्लीकेशन को यूज़ करना है इस डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए। मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे ये एक डॉक्यूमेंट है मेरा, मुझे इसे ओपन करना है, मैं इसे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते ही इधर देखिए पॉपअप आ रहा है कि इधर मैसेज आ रहा है कि कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करना है, एडोब एक्रोबैट यूज़ करना है या स्मार्ट ऑफिस या इनक्रेडिबल यूज़ करना है। चलिए मैं जैसे इसे जस्ट वंस कर देता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं, जस्ट वंस कर दिया, मेरा एप्लीकेशन खुल गया। चलिए हम बैक जाते हैं, बैक जाते हैं, फिर से इसे ओपन करते हैं। तो अभी हमने एक बार क्या सोचा कि यार ये जस्ट वंस बार बार करने से अच्छा है ऑलवेज़ कर देते हैं। चलो ऑलवेज़ कर दिया, चलो खुल गए एप्लीकेशंस। फिर हम बैक चले जाते हैं। अब फिर से अब हमें कोई पॉपअप नहीं आता, अब हमें कोई पॉपअप नहीं आता। अब हमारे मन में आ रहा है सवाल, अरे अभी हमको ये एप्लीकेशन यूज़ नहीं करना है, हमें दूसरा स्मार्ट ऑफिस से इसको ओपन करना है। अब कैसे किया जाए? अब हम बैक जाएंगे, फिर इसे जैसे खोलेंगे, लेकिन फिर से वही एडोब एक्रोबैट में ही खुल रहा है। तो इसके लिए क्या सोल्यूशन है, चलिए देखते हैं। आपको एप्लीकेशन में जाना है। अभी इधर हम जाते हैं एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस में ऐप्स में चले जाते हैं। ऐप्स में एडोब एक्रोबैट जहां हमने डिफ़ॉल्ट सेट किया था। अब देखिए यहाँ पे ओपन बाय डिफ़ॉल्ट दिया है। इस ओपन बाय डिफ़ॉल्ट को आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्लियर डिफ़ॉल्ट्स कर दीजिए। क्लियर डिफ़ॉल्ट्स हो गया, इधर लिख कर आया नो डिफ़ॉल्ट्स सेट। अब फिर से हम आते हैं हमारे एडोब एक्रोबैट को हम कैंसिल कर देते हैं मल्टी विंडो स्क्रीन से और डाउनलोड्स पे आ जाते हैं। अब हम एस एस सी मार्च 2018 में क्लिक किया तो देखिए फिर से पॉपअप विंडो आ गया। इस तरह हम डिफ़ॉल्ट्स क्लियर क्लियर कर सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन का। जिस एप्लीकेशन में डिफ़ॉल्ट सेट हुआ है, आप सेटिंग में जाइए, ऐप्स में जाइए और उसका डिफ़ॉल्ट क्लियर कर दीजिए। आपको मेरा वीडियो कैसे लगा उस बारे में मुझे सजेशन ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स में, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।